दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं कोरोना वायरस कैसे होता है, लक्षण क्या होते हैं, सावधानी क्या होती है या उससे बच निकलने के उपाय आप अपनाएंगे तो कैसे बच सकते हैं, तो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं बता दूं, कोरोना वायरस जो चीन से हुआ था, चीन के हुबेई प्रांत के वुहान शहर से हुआ था, जो कि एक सी फूड का बाजार लगता है, वहाँ से इस बीमारी की शुरुआत हो गई थी। लक्षण क्या होते हैं इस बीमारी में? सांस लेने में दिक्कत होती है, गले में दर्द होता है, जुकाम होता है, खांसी और बुखार होता है। उसके साथ जब बुखार निमोनिया का रूप ले लेता है तो ये घातक हो सकता है, यहाँ तक कि जान भी जा सकती है। तो ये इस तरह से पता चलेगा जो मैंने आपको लक्षण बताया। आप सावधानियाँ क्या-क्या रख सकते हैं? सी फूड का उपयोग ना करें या करें तो कम करें। सर्दी खांसी या जुकाम हुए व्यक्ति से एक या दो मीटर की दूरी बना कर रखें। सिर्फ घर, घर के ही खाने को खाएं, बाहर के खाने को आप क्या पता कहाँ से आया है, कैसे बना है और जो बनाया है कि नहीं बनाया उसको कोरोना वायरस था कि नहीं था, इसको पता नहीं है, इसलिए आप घर का ही खाना खाएं। किसी अजनबी के साबुन, शैम्पू या कोई भी ऐसी वस्तु जो आपके शरीर में यूज़ हो, उसे उसका उपयोग ना करें। अब मैं बताता हूँ आपको कोरोना वायरस से बच निकलने का उपाय। तो देखो, जो लोग कोरोना वायरस से पीड़ित थे और उनका इलाज हुआ और वो बच के निकल गए, डब्ल्यू एच ओ या आप गूगल करके देख सकते हैं कि जिनकी प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा थी उनका इलाज हुआ और वो बच गए। इलाज तो सभी का होता है, लेकिन जिनकी प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा होती है वो कोरोना वायरस से बच सकते हैं और यहाँ तक कि कोरोना वायरस का उसका असर भी नहीं पड़ता है। तो क्या-क्या आप अपने जीवन में उपयोग करेंगे तो आपको रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा सकते हैं। ग्रीन टी या ब्लैक टी दिन में एक या दो कप पिए, दिन में एक कप या रात को एक कप, इस तरह से पी सकते हैं। कच्चा लहसुन खाएं। लहसुन आप कैसे होता है, इमेज में आप देख लीजिए, इस तरह से लहसुन होते हैं। लहसुन की एक कली सुबह खाली पेट आप खा लीजिए, इसके कई सारे गुण आपको मिलेंगे और ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। अब दही का सेवन, दही का सेवन गर्मी के समय में आमतौर पर करते ही हैं, लेकिन हो सके जितना उतना ही आप दही का सेवन कीजिए। स्वास्थ्य के लिए कोई हानिकारक नहीं है और लाभदायक ही लाभदायक है और इससे भी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। ऐसे फल या सब्जी खाएं जिससे कि विटामिन सी हो या उसमें विटामिन डी हो, इन दोनों से भी, या विटामिन सी या विटामिन डी का फल या सब्जी खाएं, उससे भी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। और अभी तो मुझे इतना ही पता था तो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। तो आप हो सके तो अपनी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाइए और कोरोना वायरस के अटैक से आप इस ज़रिए से बच सकते हैं। यदि आपको कोरोना वायरस हुआ है और आपने ये नियम को फॉलो किया है तो आप ठीक हो जाएंगे इलाज के बाद, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको धैर्य और ये आपके डेली रूटीन में उपयोग कीजिए। बस इतना ही था इस वीडियो में। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और दूसरों को भी बताइएगा कि आप किस तरह से कोरोना वायरस से लड़ने के लिए और बचने के लिए तैयार हैं। बस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।